नमस्कार, मैं मिस कनकलता झा। आज आप लोगों के लिए साहित्य सागर पद्य भाग की तीसरी कविता रामधारी सिंह दिनकर द्वारा रचित स्वर्ग बना सकते हैं शीर्षक लेकर उपस्थित हुई हूँ। रामधारी सिंह दिनकर की ये एक बेहतरीन कविता है और इस बेहतरीन कविता से रूबरू होने से पहले हम इनके कुछ जीवन परिचय से परिचित हो लेंगे, इनके बारे में कुछ जान लेंगे, उसके बाद हम इनकी कविता की तरफ प्रस्थान करेंगे। रामधारी सिंह दिनकर। श्री रामधारी सिंह दिनकर का जन्म 30 सितंबर 1908 को बिहार के मुंगेर जिले में सिमरिया गांव में एक कृषक परिवार में हुआ। मैट्रिक की परीक्षा में सर्वाधिक अंक प्राप्त करने पर इन्हें भूदेव स्वर्ण पदक मिला। सन 1950 में ये एक स्नातकोत्तर महाविद्यालय में हिंदी विभाग के अध्यक्ष बने। स्नातकोत्तर का मतलब होता है मास्टर्स। ये राज्यसभा के सदस्य भी रहे। भारत सरकार ने इन्हें पद्म भूषण से अलंकृत अलंकृत किया है। बच्चों, पद्म भूषण बहुत ही सम्मानीय पुरस्कार होता है। 24 अप्रैल 1974 को इनका निधन हो गया। दिनकर जी ने गद्य तथा पद्य दोनों प्रकार की रचनाएं लिखी। इनके काव्य उर्वशी पर इन्हें भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कुरुक्षेत्र, रेणुका, हुंकार, रसवंती, रश्मिरथी, परशुराम की प्रतीक्षा इनकी प्रसिद्ध काव्य रचनाएं तथा भारतीय भारतीय संस्कृति के चार अध्याय इनकी प्रमुख गद्य रचना है। दिनकर जी की रचनाओं में राष्ट्रीयता की गूंज है। आइए इनकी कविता पढ़ते हैं, स्वर्ग बना सकते हैं। धर्मराज, यह भूमि किसी की नहीं कृत है दासी, है जन्मना समान परस्पर इसके सभी निवासी। सबको मुक्त प्रकाश चाहिए, सबको मुक्त समीरन, बाधा रहित विकास, मुक्त आशंकाओं से जीवन। लेकिन विघ्न अनेक भी इस पथ पर अड़े हुए हैं, मानवता की राह रोककर पर्वत अड़े हुए हैं। कवि रामधारी सिंह दिनकर जी कहते हैं, धर्मराज यह भूमि नहीं किसी की कृत है दासी। कहते हैं यह भूमि किसी की खरीदी हुई नहीं है, दिनकर जी कहते हैं कि यह भूमि किसी ने खरीद के नहीं रखी है है जन्मना समान परस्पर इसके सभी निवासी। है जन्मना यानी इस धरती पर जन्म लेने वाला प्रत्येक व्यक्ति का इस पर परस्पर समान अधिकार है। सबको मुक्त प्रकाश चाहिए, सबको मुक्त समीरन। इस संसार में जन्म लेने वाले हर एक जीव, हर एक प्राणी, हर एक व्यक्ति को मुक्त प्रकाश, मुक्त वायु, बाधा रहित विकास, मुक्त आशंकाओं से जीवन प्राप्त करने का पूरा पूरा अधिकार है। इस धरती में जन्म लेने वाला हर एक मनुष्य प्रकाश, वायु और बाधाओं से रहित जीवन जीने का अधिकारी है। आशंकाओं से जीवन, सारे मुक्त जीवन में जितनी भी आशंकाएं हैं, जितनी भी शंकाएं हैं, जो संकट है, उनसे दूर एक व्यक्ति को सरल जीवन जीने का अधिकार इस संसार में जन्म लेने वाला हर एक इंसान, हर एक जीव, हर एक प्राणी को है। लेकिन विघ्न अनेक अभी इस पथ पर अड़े हुए हैं। मानवता की राह रोककर पर्वत अड़े हुए हैं। लेकिन कवि कहते हैं कि जितना आसान ये दिखता है, उतना आसान ये होता नहीं है। अब इस धरती पर बहुत सारी बाधाएं हैं जो डटकर सामने खड़े हुए हैं। मानवता की राह रोककर पर्वत अड़े हुए हैं। मानवता की राह रोककर पर्वत खड़े हैं अभी। पर्वत यानी बहुत सारी समस्याएं। मानवता रूपी जो धर्म है हमारा, उसे जकड़ कर, उसे पकड़ कर कहीं रखा है, ऐसी कई पर्वताकार बाधाएं हमारे समक्ष है, हमारे समाज में है। तो जितना सरल ये लग रहा है कि ये भूमि सबका इस पर समान अधिकार है, प्रकाश पे अधिकार है, हवा पे अधिकार है, आशंकाओं से मुक्त जीवन पर अधिकार है, जैसा यह दिखता है, जितना सरल है ये कहना, उतना ही कठिन है ये हो पाना। कवि ने इस और इंगित करते हुए ये इस पद में कहा है कि मनुष्य के लिए यह बहुत महत्वपूर्ण है कि इन बाधाओं को दूर करने का प्रयत्न किया जाए।